Hello everyone, welcome back to my channel. आज है वेडनेसडे और काफ़ी सनी है। टेम्परेचर भी आज 12 डिग्री सेल्सियस है, तो काफ़ी अच्छा सा टेम्परेचर है, सनी है एकदम। चलिए आइए अपने दिन की शुरुआत मैं करती हूँ। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करिए सब्सक्राइब, लाइक करिए, कमेंट करिए वीडियोस। तो दिन की शुरुआत कुछ मेरी ऐसे होती है कि मैं जिंजर को अच्छे से वाटर में बॉईल करती हूँ, साथ में उसमें हनी और लेमन डालती हूँ। तो it is very good for your skin, for your liver. It is basically a cleansing drink, तो it will clear everything. So उसके साथ ही मैं प्रिपेयर कर रही हूँ अपना नेक्स्ट मील। पालक के पराठे खाएंगे आज हम लोग। पालक भी मेरे पास फ्रोज़न पालक है, और क्योंकि कल हम लोग गए थे ग्रॉसरी shopping के लिए, और देखिए कितनी सारी ग्रॉसरीज़ लेके आई हूँ मैं, और बड़ा रिच वाली फीलिंग आ रही है क्योंकि आपको पता है आजकल तो कुछ मिलता नहीं है। अभी मैंने आधा सामान लगा दिया है फ्रिज में, बाकी अभी यहीं है क्योंकि आपको पता ही है आजकल हर चीज़ को we have to wash and then keep it. तो ये कुछ कल की हमारी फ़ोटोज़ हैं जो हम कल पिकअप के लिए गए थे वॉलमार्ट में। तो वॉलमार्ट ने काफ़ी इजी किया हुआ है कि they are we have we just have to book online and then we have to just reach to the pickup point and they will just deliver it right away. So काफ़ी अच्छा रहा वेदर कल, बहुत अच्छा था। थोड़ा मेरे को इंडिया का हिल स्टेशन याद आ रहा था और बहुत अच्छा था। कल की हमारी ड्राइव अच्छी रही। हम लोग अंदर ही बैठे थे, बस कार डाम कार में ही ट्रंक में सामान डाल दिया था और फिर हम लोग लेकर आ गए। चलिए फिर अब ये देखिए कितना अच्छा वेदर है। अब मैंने एक छोटा सा क्लिप बनाया था आप लोगों को दिखाने के लिए, तो आप भी बताइएगा अगर आपको भी हिल्स हिल्स याद आ रही हैं तो, क्योंकि इंडिया में तो मैंने सुना है बहुत गर्मी हो गई है। जब भी बात करो घर पे सब कहते हैं अब तो बहुत गर्मी हो गई है, ह्यूमिडिटी हो गई है। तो आप लोगों को ज़रूर हिल्स याद आ रही होंगी। मेरे को तो बहुत कुछ याद आ रहा है। हमारे काफ़ी प्लान्स थे लेकिन सारे plans because of corona flop हो गए। <laughs> चलिए आगे बनाते हैं हम लोग आज पालक के पराठे। तो पालक ये मैंने फ्रोज़न ही लिया है क्योंकि फ़्रेश मेरे पास थी नहीं, और फ्रोज़न मैं पालक मेथी को स्टोर कर लेती हूँ। तो पालक के पराठे तो आपको पता ही है, आप लोग भी सब खाते होंगे। लेकिन इसको दो तरीके से बनाते हैं। एक होता है कि हम लोग इसको ग्राइंड कर लेते हैं पालक को और फिर बनाते हैं, और एक होता है मैं इसको ग्राइंड नहीं करती हूँ, मैं डायरेक्ट पालक को कट करके चॉप करके आटे में गूंद के वैसे बनाती हूँ। तो वो मुझे पर्सनली ज़्यादा टेस्टी लगता है। ग्राइंड करके क्या होता है, वो कलर तो बहुत अच्छा आता है, बिल्कुल ग्रीन ग्रीन सा लगता है, लेकिन जो पालक का जो अपना टेस्ट होता है ना, मुझे पर्सनली लगता है कि इतना अच्छा निकल के नहीं आता। तो देखिए ये हमने खाए पालक के पराठे।
आज का पूरा दिन जो था हमारा ग्रीन ग्रीन था। उसके बाद जो मैंने बनाई अपनी ब्रोकली की टिक्कीज़। ब्रोकली टिक्की के लिए मैंने क्या किया, थोड़ा सा पनीर लिया, आलू लिया, बॉइल्ड आलू और ब्रोकली को ग्रेट कर लिया। ग्रेट किया अच्छे से, मैं इसको देखिए मैश करा है और मैं इसको बनाऊंगी अब इनकी टिक्कियाँ। तो बॉइल्ड आलू था, पनीर था और मैंने इसमें नमक डाला है। आप काली मिर्च डालिए, कुछ भी डालिए अपने अपने हिसाब से आप कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। और ब्रोकली आपको पता ही है कि बहुत हेल्दी होती है, प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, एक काफ़ी अच्छा है अगर आप इसको स्पिनच को और ब्रोकली को अपने मील में ऐड करें। और साथ में मैंने इसमें डाला है, आप देखिए पीनट को मैंने मिक्सी में ना क्रश कर लिया था और फिर मैंने इसको मिक्स कर दिया है अपने डो में। और आराम से अब मैं इसकी बना बनाऊँगी टिक्की। और साथ में मैंने इसमें मसाले क्या डाले हैं मैं एक बार फिर आपको दिखा देती हूँ। मैंने इसमें नमक डाला है, फिर मैंने इसमें काली मिर्च डाली है और साथ में ही मैंने डाला है इसमें चंकी चाट मसाला एमडीएच का। तो इससे भी एक खट्टा खट्टा सा टेस्ट आता है, अच्छा लगता है, टेंगी सा फ्लेवर आता है। और अब मैं थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगा के इसको बाइंड करूँगी और इसकी बना लूँगी मैं टिक्कीज़। तो मेरी तो छः सात टिक्की बनी थी, तो आप अपना फैमिली साइज़ को देखते हुए अपना टिक्कीज़ बना लेना, छः सात टिक्कीज़ जितनी आपको बनानी हो। और ये काफ़ी अच्छा स्नैक भी हो सकता है और अपना मील रिप्लेसमेंट भी हो ही सकता है अगर आप चाहो तो। ग्रीन चटनी बनाइए। मैं इसके साथ में एक अलग डिप बना रही हूँ जो मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए ये बिल्कुल राउंड राउंड सी मैंने टिक्कीज़ बना ली हैं। और मैंने एक चीज़ और करी थी, मैंने ना इसको ऐसे एक्सपेरिमेंट कर रही थी मैं, तो मैंने इसमें जैसे मेरा तवा गर्म हुआ तो साथ में मैंने ना ब्रेड क्रम्स ले लिए थे, तो मैंने ब्रेड क्रम्स में डिप करके इसको सेका था। बट ट्रस्ट ट्रस्ट मी कोई भी डिफरेंस नहीं आया, वो वैसे के वैसे ही थे। आप इसको स्किप ही कर दीजिएगा इस इस वाले स्टेप को। तो हमने तवा गरम कर लिया है और थोड़ा सा मैंने ग्रीसिंग करी है। तो याद रखिएगा कि मेरा जो सब्ज़ियाँ होती हैं या जो भी मैं Cooking करती हूँ उसमें थोड़ा सा कम घी तेल यूज़ करती हूँ, इसलिए हो सकता है वो रेस्टोरेंट स्टाइल कलर ना आए, लेकिन हाँ टेस्ट वैसा ही आता है। तो अब जैसे मैंने काफ़ी ग्रीसिंग करी है, लोग चाहें तो इसको अच्छे से तल भी सकते हैं, लेकिन मैंने हल्के से तवे को ग्रीस करके और अपनी सारी टिक्कियों को तवे के ऊपर लगा दिया है। और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। तो सबसे पहले आप ये देखिएगा कि तवा अच्छे से गर्म हो गया हो। अगर तवा गर्म नहीं होगा तो वो कच्ची सी अंदर से अच्छी नहीं लगेंगी। तो अच्छे से आप तवा गर्म करिए और एक एक टिक्की को डालिए और ऊपर से थोड़ी सी ग्रीसिंग और कर दीजिए। देखिए मैं अब ब्रश से एक एक टिक्की के ऊपर ऑयल लगा रही हूँ। तो बस अब स्लो गैस पे हम इसको थोड़ी देर तक, करीब मुझे लगता है फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स मुझे लग गए थे स्लो गैस पे इसको दोनों तरफ से सेकने में। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि उसको ज़्यादा बार आप लोग आप उसे टच मत करिएगा, नहीं तो वो टूट जाएंगी। और अल्टीमेटली देखिए ये थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन सा कलर आ जाएगा। इसमें ऑयल कम है इस वजह से ये थोड़ी सी आपको ड्राई लग रही हों।
चलिए साथ में एक डिप भी बना रही हूँ मैं, जो मैं आपको दिखाती हूँ। आप मिंट चटनी भी ले सकते हैं, लेकिन ये एक डिप है जो आप नाचोस वगैरह के साथ भी खा सकते हैं।
इसके लिए मैंने अनियन ले लिया है, कैप्सिकम लिया है, कैरेट लिया है, कुकुम्बर लिया है। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, कैबेज डाल सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। तो मैंने एक कटोरी में इस सारी चीज़ों को डाल दिया है। तो सबसे पहले मैंने इन चीज़ों, इन सबको ना चॉप किया है और फाइनली चॉप करिएगा और टेस्टी लगेगी। और साथ में ये तो आप मायो यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल मेयोनीज़ डाल लीजिए, दो, एक चम्मच, दो चम्मच, वो आप क्वांटिटी अपने हिसाब से देख लीजिएगा। साथ में डालिए दही, दही और मायो डाल के आप इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और साथ में मैं इसके डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, चिली फ्लेक्स डाले हैं मैंने इसमें। और फिर मैं डालूँगी इसमें ऑरिगेनो, ऑरिगेनो डाल के और काली मिर्च डाल के मैं इसको अच्छे से मिला दूँगी। तो काली मिर्च और चिली फ्लेक्स जो आपके पास अवेलेबल हो आप डाल देना, और नमक डालिएगा इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करिएगा। और इसमें एंड में मैं जो डाला है, मैंने इसमें डाला है केचप। केचप को, केचप डालिए और फिर इसको दोबारा से मिक्स मिक्स करिए और हमारा जो डिप है वो रेडी है। डिप को अच्छे से ब्लेंड करिए स्पून से और इसको रेडी कर लीजिए खाने के लिए। बस आपकी ब्रोकली की टिक्कीज़ के साथ आपकी ये डिप भी रेडी है। और इस डिप को आप कैसे भी खा सकते हैं, किसी भी चीज़ के साथ, लाइक नाचोस के साथ खाइए, भेलपूरी, भेलपूरी में भी मिक्स करके खा सकते हैं, किसी भी चीज़ के साथ अपने स्नैक्स के साथ यूज़ करिए। और ये देखिए मेरी टिक्कीज़ रेडी हैं एकदम, और कलर बहुत अच्छा है और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और ये बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट बनी है। तो ऊपर से मैं इसमें थोड़ा सा चंकी चाट मसाला और थोड़ा सा डाल रही हूँ और अच्छे फ्लेवर के लिए, और डिप रेडी है। और साथ में मैं एक आगे एक मिंट चटनी भी मैंने बनाई है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारी वेजिटेबल्स हो गई थी, तो मैंने सोचा पाव भाजी बनाऊँ और उसके साथ मैं मिंट चटनी भी बना लूँ। तो आइए अब हम पाव भाजी देखते हैं कि मैंने पाव भाजी कैसे बनाई फटाफट। तो पाव भाजी के लिए मैंने सारी वेजिटेबल्स को कट कर लिया है, जिसके लिए मैंने गोभी ली है, गाजर लिया है और शिमला मिर्च ली है, आलू लिया है मैंने और पीस लिए हैं। तो फ्रोज़न पीस हैं ये, तो मेरे पास फ्रोज़न पीस पड़े थे तो मैं उन्हीं को यूज़ कर रही हूँ। और ये चार पांच सब्जियाँ मैंने ली हैं और साथ में मैंने ये कट कर लिया है टोमेटो एंड अनियन। तो इसका मैं अलग पेस्ट बनाऊंगी और बाकी चीज़ों को सबको मैंने एक प्रेशर कुकर में डाल दिया है। और देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है, I just love this colour. और बहुत दिनों के बाद देखने को ही मिल रहा है, क्योंकि काफ़ी दिन से मेरे पास सारा सामान ख़त्म हो रहा था और बस मैं कुछ फ्रोज़न और दाल इन सब चीज़ों से ही काम चला रही थी। तो आते ही मैंने एक सोचा हेल्दी सी रेसिपी बनाए कुछ आज का दिन। और इसमें मैंने हल्दी डाल दी है और मैंने डाला है इसमें नमक। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मेरे पास फूड कलर नहीं है तो मैं फूड कलर नहीं डालूँगी, इसलिए हो सकता है वो जो रेड और ऑरेंजिश जो कलर आता है ना वो नहीं आएगा, वो येलो येलो सा लगेगा। तो पानी डाला था मैंने एक ग्लास और मैंने इसको बस एक सीटी लगाई है सारी वेजिटेबल्स को। दूसरी तरफ मैंने ग्राइंड किया है अपने
अनियंस को और साथ में मैंने टोमेटो टोमेटो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, दो, तीन, चार जितने आप डालना चाहें, क्योंकि उनसे ना एक टैंगी टेस्ट आता है और उससे अच्छा लगता है पाव भाजी में। तो मैंने इनको ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करके मैंने एक पेस्ट बनाई है और पेस्ट को मैं अब डाल रही हूँ। मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में पहले मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाली है। ऑयल डाल के जिंजर गार्लिक पेस्ट डाली है। आज तो मेरे साथ एक मजाक और हुआ, मैंने एक बड़ा वाला बॉक्स ऑर्डर किया था जिंजर गार्लिक का, जिसके बदले में छोटी सी जिंजर गार्लिक पेस्ट की डिब्बी आई मेरे पास। तो वो तो काफ़ी <laughs> डिसअपॉइंटिंग था, क्योंकि मेरे हिसाब से वो बहुत बड़ा था, वो दिख रहा था पिक्चर में बड़ा। चलिए फिर मैंने पेस्ट डाल दी है और साथ में मैंने जो मेरा ग्राइंडेड पिसा हुआ मसाला था वो भी डाल दिया। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें नमक। देखिए मैंने क्या क्या डाला है, सूखा धनिया, नमक डाला है, सूखा धनिया डाला है, साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला और इसके बाद मैं डालूँगी अपना रेड चिली पाउडर। तो मिर्ची अगर आपका ग्रीन मिर्च ग्रीन पड़ी हो, मेरे पास तो एक्चुअली था थी नहीं, तो मैंने ये रेड वाली डाली है, लेकिन आप ग्रीन वाली भी डाल सकते हैं। तो ग्रीन आप जब डालेंगे ना तो रेड चिली पाउडर आप मिस भी कर सकते हैं, स्किप कर दीजिएगा और कुछ डाल लीजिएगा। साथ में मैं ना अपनी चटनी आज एक बना रही हूँ, मेरे पास एवोकाडोज़ आए थे, मैं लेकर आई थी, तो मैंने सोचा इसकी एक चटनी बनाऊँ। चटनी के लिए चटनी के लिए मैंने आ, क्या लिया है आपको मैं दिखाती हूँ। मैंने टमाटोज़ लिए हैं, टमाटोज़ के साथ मैंने अनियन लिया है, अनियन और इसके साथ मैंने एवोकाडो और प्लस आपका जिंजर और गार्लिक, मैंने इनको बस मोटा मोटा पीस लिया। और मेरे पास मिंट मैं लेकर आई थी काफ़ी सारा, तो मैंने मिंट को भी छाँट लिया है अच्छे से, उसको वॉश करके रख लिया है। और दूसरी तरफ देखिए मेरी पाव भाजी का मसाला भुन गया है अच्छे से, आपको मसाले को भून रहा है और पानी आप दोबारा डाल सकते हैं और मसाले को भूनिए। और प्रेशर कुकर को आप जब ओपन करेंगे तो देखिए ऐसा कुछ कलर आएगा, वो बॉईल हो गई होंगी और अच्छे से सब्जियां जो होंगी ना गल गई होंगी। अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से दूसरे तरफ आपकी गैस पे जो मसाला बन रहा है, मसाले को थोड़ा सा वाटर और ऐड करके, एक्चुअली अगर इसमें आ, आप देखें ना, अगर इसमें ऑयल ज़्यादा होता तो क्या होता ना, ये जल्दी भुन जाता और इसमें से ऑयल रिलीज़ हो जाता और बहुत अच्छा कलर आता। आप ऑयल अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने कम डाला है इस वजह से इसको भूनने में टाइम लगेगा और पानी डाल डाल के मुझे दोबारा इसको भूनना पड़ेगा। दूसरी तरफ कुकर में बिल्कुल मेरी जो सब्ज़ी थी मैंने उसे मैश कर ली थी और अब मैंने इसको मसाले में डाल दे दी है अपनी, जो मैंने जिंजर गार्लिक टोमेटो अनियन का मसाला बनाया है। और साथ में ही मैंने सब्ज़ी डालने के बाद मैंने इसमें डाला है पाव भाजी मसाला। ये आप कोई भी ब्रांड यूज़ कर लीजिए, जो आपके पास अवेलेबल हो वो यूज़ करिए। इससे एक अच्छा सा ना फ्लेवर आता है पाव भाजी जैसा जो आपको बाज़ार में मिलती है। प्लस हमने अच्छे से इसको अब मसाले को मिलाया है और साथ में मैंने इसमें ऑयल पानी और डाला है क्योंकि पानी आ, पानी का थोड़ा सा थिक हो गया था ये। साथ में मैं इसका एक तड़का तैयार कर रही हूँ। तो बिरयानी आपको पता ही है कि पाव भाजी बिना बटर के तो अधूरी है। तो मैंने इसमें एक बटर का तड़का लगाया है जिसमें मैंने सिर्फ बटर लिया है और कश्मीरी मिर्च ली है और मैंने उससे तड़का लगा दिया है। और साथ में ऊपर से मैंने इसमें डाला है लेमन। तो नींबू डालिए, अपने पाव तलिए, सेकिए या बिना बटर के सेक लीजिए नॉर्मली जैसे मैंने सेके हैं, और अपना आराम से इस मील को एंजॉय करिए। साथ में मैं बना रही हूँ अपना पुदीने की चटनी। तो आज के लिए यही काफ़ी था, यही था मेरे पास आप लोगों को दिखाने के लिए। अगर कुछ भी आप लोगों को इसमें पसंद आता है इस वीडियो में तो प्लीज़ लाइक करिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और अच्छे से दोबारा देखिए इसको, दोबारा आइए और कुछ भी इनपुट्स दीजिए।